Hello and welcome great academy के ऑनलाइन पोर्टल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है एमडी समी। हम लोग लेके आए हैं महाबली योद्धा सीरीज, जिसमें आप लोगों को हम 1500 क्वेश्चंस करवा रहे हैं। ये इस सीरीज का तीसरा पार्ट है। आज हम लोग history of indian railways के 30 क्वेश्चंस को करने वाले हैं। ये सीरीज़ आपके प्रिपरेशंस को बूस्टअप करने वाला है, तो तैयार हो जाइए इस सीरीज़ के लिए और सीरियसली टेस्ट को दीजिए, क्योंकि ये मोस्ट सिलेक्टिव क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं ये दावा करता हूँ कि इससे आपके एग्जाम में 99% क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे। जो बच्चे साइंस के बारे में लेकर कन्फ्यूज़न है कि हमें क्या पढ़ना चाहिए नहीं पढ़ना चाहिए, तो उसके लिए भी आप टेंशन मत लीजिए। हम most selective question general science के आपको करवाएंगे और जो प्रिपरेशंस आपको हम लोग करवा रहे हैं, history of indian railways, marketing, economics, CRM, इन सभी के क्वेश्चंस तो आप लोग को करवाएंगे ही करवाएंगे और जनरल साइंस के भी करवाएंगे। जो भी बच्चे जहां से भी टेस्ट सीरीज को दे रहे हैं, आप लोग अपने आप को जज नहीं कर पा रहे हैं, मार्क्स कम आ रहा है, जल्दी अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो इससे आप लोग अपनी प्रैक्टिस करिए, अपने एफिशिएंसी को बढ़ाइए, एक्यूरेसी को बढ़ाइए, ताकि आप एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सकें। और जो बच्चे मैथ्स और रीजनिंग जहाँ से भी पढ़ रहे हैं, पढ़ते रहिए। यहाँ से हम आप लोगों का 80 नंबर की तैयारी करवा दे रहे हैं, तो आप लोग एकदम निश्चिंत हो जाइए और तैयार हो जाइए इस सीरीज़ के लिए। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो जिन बच्चों ने पेन कॉपी नहीं लिया है, जल्दी से पेन कॉपी लेके आ जाइए और तैयार हो जाइए। पहला क्वेश्चन है, first train service started in India between the stations of. इसका आंसर है मुंबई पोरीबंदर स्टेशन एंड थाने। तो मुंबई पोरीबंदर स्टेशन से थाने के बीच में सबसे पहला ट्रेन चलाया गया था, ये आप लोग जानते हैं। आज जो भी आपने history of indian railway जो रविंद्र सर पढ़ा रहे हैं, उनके लेक्चर्स को फॉलो कीजिए अच्छे से, आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे और आपकी जो मेमोरी है वो भी स्ट्रांग होगा। तो सारे लेक्चर्स को जिन लोगों जिन बच्चों ने अटेम्प्ट कर लिया होगा वो इसका आंसर भली भांति जानते होंगे। और जो भी टेस्ट मैं आने वाले लेक्चर्स में लेने वाला हूँ उसमें आप अच्छा अटेम्प्ट कर पाएंगे। नंबर्स को जोड़ते जाइएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि हम और भी अच्छे क्वेश्चंस आपके लिए लेके आ सकें। और हर क्वेश्चंस में आपको 2 सेकेंड का टाइम मिलेगा, तो इस बात का ध्यान दीजिएगा। तो जल्दी से क्वेश्चंस को करिए। अगला क्वेश्चन है, which of the following is the oldest still running train in the history of Indian Railway Corporation? इसका आंसर है कालका मेल। तो कालका मेल सबसे पुरानी ट्रेन है जो अभी तक चल रही है। 1866 में इस ट्रेन को स्टार्ट किया गया था। हावड़ा से कालका जाती है।
और जो हिंदी के बच्चे कमेंट करते हैं कि हिंदी में कंटेंट प्रोवाइड करिए, तो इस बार हम लोगों ने हिंदी में भी, हिंदी में बच्चों के लिए हिंदी में भी लाया है। तो जल्दी से आप लोग अटेम्प्ट कीजिए, ये आप लोग के लिए बहुत ही इफेक्टिव होने वाला है। अगला क्वेश्चन है, who is known as the father of Indian railways? ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, सभी बच्चे को इसका आंसर पता होगा, लॉर्ड डलहौजी। अगला क्वेश्चन है, which of the following zones of Indian railways is the largest? ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, उत्तर रेलवे, नॉर्दर्न रेलवे। अगला क्वेश्चन है, in broad gauge the distance between the rails is? इसका आंसर है 1.67 मीटर। अगला क्वेश्चन है, where is the headquarter of North Central Railway zone situated? इसका आंसर है इलाहाबाद। तो इलाहाबाद में जो नॉर्थ सेंट्रल रेलवे का जोन इलाहाबाद में है। ये बहुत ही आसान क्वेश्चंस हैं, जो बच्चे नहीं अटेम्प्ट कर पा रहे होंगे प्लीज़ लेक्चर्स को फॉलो कीजिए। जो लेक्चर्स रविंद्र सर ने आपकी ली है Indian, uh, history of indian railways की, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही इफिशियंट है। हर डिटेल को उन्होंने बताया है, तो आप लोग उस लेक्चर से सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो पहले लेक्चर्स को पढ़िए, फिर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिए। और जिन बच्चों ने लेक्चर्स को अटेम्प्ट नहीं किया है तो क्वेश्चंस को करने के बाद आप देखिए कितने क्वेश्चंस को कर पा रहे हैं और लेक्चर जरूर अटेम्प्ट कीजिए। अगला क्वेश्चन है, which country railways network is the second largest railway network in Asia? इसका आंसर है भारत। तो भारत जो है वो सेकेंड लार्जेस्ट है एशिया में और फर्स्ट जो है वो चाइना है। और वर्ल्ड में भारत अपना इंडिया जो है वो फोर्थ नंबर पे है और चाइना थर्ड नंबर पे है। तो इस पॉइंट को आप लोग ध्यान दीजिएगा। सबसे लॉन्गेस्ट नेटवर्क जो है एशिया में अगर पूछेगा तो भारत सेकेंड नंबर पे है और चाइना जो है वो फर्स्ट नंबर पे है। अगला क्वेश्चन है, when was the first train started in India? सबसे पहले ट्रेन कब शुरू हुई थी? इसका आंसर है 1853। अगला क्वेश्चन है, in India the first metro rail service was inaugurated on 24 October 1984 in, कहाँ स्टार्ट किया गया था? तो ये आंसर सभी जानते होंगे। इसका आंसर है कोलकाता। तो सबसे पहला मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन वहीं स्टार्ट हुआ था कोलकाता में। तो नंबर्स को जरूर जोड़िएगा, लास्ट में हमें कमेंट करके बताइएगा, नंबर्स को जोड़ते चलिए। अगला क्वेश्चन है, which of the following was the first electric train in India?
इसका आंसर है डेक्कन क्वीन। जो बच्चे अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे होंगे लेक्चर्स को फॉलो कीजिए, ये बहुत ही आसान क्वेश्चंस हैं। जिन लोगों ने history of indian railways पढ़ लिया होगा रविंद्र सर का, वो लोग बहुत आसानी से इस क्वेश्चंस को कर पा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which express train has been flagged off by Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi between Varanasi and Vadodara in September 2017? इसका आंसर है महामना एक्सप्रेस। तो महामना एक्सप्रेस जो है, इस, इसमें आप लोग एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि महामना मदन मोहन मालवीय जी है, इनको 2015 में भारत रत्न अवार्ड मिला था इनके मरणोपरांत, मतलब इनके मरने के बाद इनको भारत रत्न अवार्ड दिया गया था और उनके सम्मान में ये ट्रेन चलाई गई थी महामना एक्सप्रेस। तो ये फैक्ट भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। जो बच्चे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे होंगे लेक्चर्स को जरूर फॉलो कीजिए। ये मैं बार-बार रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि लेक्चर्स में हर एक डिटेल को रविंद्र सर ने बताया है, तो उनको फॉलो करने के बाद आप क्वेश्चंस बहुत ही अच्छे से अटेम्प्ट कर पाएंगे। और नंबर्स को जोड़ते चलिए ताकि आपकी इफिशियंसी पता चल सके कि आप कितना क्वेश्चंस कर पा रहे हैं कम 2 सेकंड के अंदर जो आपको टाइम दिया जा रहा है, कितने क्वेश्चंस को आप कर पा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, which of the first hill passenger railway opened in India in 1881? इसका आंसर है दार्जिलिंग हिमालय रेलवे। मतलब इनका जो है ये सबसे पहला हिल पैसेंजर रेलवे है जो कि ओपन किया गया था भारत में 1881 में। अगला क्वेश्चन है, which railway station got a complete makeover with a Mithila painting? मतलब कौन से रेलवे स्टेशन में मिथिला पेंटिंग की हुई है पूरी टोटली? इसका आंसर है Madhubani railway station. Madhubani railway station में मिथिला पेंटिंग का मेकओवर किया गया है। ये नया फैक्ट है आप लोगों के लिए, इसको आप लोग एकदम रट लीजिए और इसको नोट कर लीजिए। ये आपका, ये फैक्ट आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, Vivek express train was started to commemorate the one fifth birth anniversary of. इसका आंसर है स्वामी विवेकानंद, यानी स्वामी विवेकानंद के 150वें जन्मदिन के उपलक्ष्य में ये एक्सप्रेस ट्रेन चलाई गई थी, विवेक एक्सप्रेस। पहल, अगला क्वेश्चन है, which of the following is currently second longest running train of Indian railways? तो सेकेंड लॉन्गेस्ट रनिंग ट्रेन, इसका आंसर है अरुणोदय एक्सप्रेस। यहाँ पे आप लोगों, आप लोगों ने ये सोचा होगा कि अरुणोदय एक्सप्रेस तो नहीं है, हम लोग तो हिमसागर एक्सप्रेस पढ़ के आए हैं या नवयुवक एक्सप्रेस पढ़ के आए हैं, तो ये फैक्ट बदल चुका है। इसको आप लोग एकदम ध्यान दीजिएगा और जल्दी से जल्दी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिए, नंबर्स को जोड़ते चलिए। तो जो सेकेंड लॉन्गेस्ट रनिंग ट्रेन है वो नव अरुणोदय एक्सप्रेस है। अगला क्वेश्चन है, where is the headquarter of Northern Railway? इसका आंसर है दिल्ली। तो नॉर्दर्न रेलवेज का हेडक्वार्टर दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, where is the headquarter of Western Railways? अब वेस्टर्न रेलवेज का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका आंसर है मुंबई। तो वेस्टर्न रेलवेज का हेडक्वार्टर मुंबई में है। अगला क्वेश्चन है, what is the diamond quadrilateral project? इसका आंसर है हाई स्पीड रेल सिस्टम। तो जो डायमंड क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट आया था उसका मेन एम था हाई स्पीड में ट्रेन्स को चलाना, जो भी ट्रेन्स हम चला सकते हैं। तो इस पॉइंट को आप लोग, आप लोगों ने रविंद्र सर के वीडियोस में पढ़ा होगा, लेक्चर्स में, जहां पे उन्होंने बहुत ही क्लियरली बताया हुआ है सारे फैक्ट्स को। तो जल्दी से जल्दी अटेम्प्ट कीजिए। अगला क्वेश्चन है, which is the busiest railway station in India? सबसे बिजी रेलवे स्टेशन कौन सा है भारत का? इसका आंसर है हावड़ा। हावड़ा जो है उसमें तेईस प्लेटफॉर्म है, तो ये सबसे बिजिएस्ट रेलवे स्टेशन है। इसको आप लोग ध्यान दीजिए, ये फैक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, which was the first railway station in India? इसका आंसर है बोरीबंदर रेलवे स्टेशन। तो इसका नाम अभी चेंज हो गया है सी एस एम टी मुंबई, तो इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, which is the longest train in India? इसका आंसर है विवेक एक्सप्रेस। तो विवेक एक्सप्रेस सबसे लंबी ट्रेन है भारत की। अगला क्वेश्चन है, a platform surrounded by a rail lines from all the four side is known as, क्या बोलते हैं? इसका आंसर है द्वीप मंच, आइलैंड प्लेटफॉर्म कहा जाता है उसको। अगला क्वेश्चन है, which is the fastest, fastest train in India? इसका आंसर है वंदे भारत एक्सप्रेस। तो वंदे भारत सबसे सबसे फास्टेस्ट ट्रेन है जो कि 180 किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से दौड़ती है। इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा इस फैक्ट को। जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए। जो भी बच्चे लेक्चर्स को फॉलो नहीं कर रहे हैं लेक्चर्स को जरूर फॉलो कीजिए, तभी आप क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाएंगे। नंबर को जोड़ते चलिए और हमें लास्ट में कमेंट करके जरूर बताइए। अगला क्वेश्चन है, Deccan Odyssey is run by which state rail tourism?
मतलब ये रेलवे टूरिज्म ट्रेन है जो भारत का भ्रमण कराती है, घुमाती है। इसका आंसर है महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र जो है ये रेल टूरिज्म के लिए डेक्कन ओडिसी को चलाई थी, जो कि भारत भ्रमण कराती है, जगह जगह पे घुमाती है। बहुत लोगों को ये फैक्ट नहीं पता होगा कि रेलवे में ऐसे भी ट्रेन्स हैं जो कि घुम, आ, मतलब भारत भ्रमण कराने के लिए ट्रेन चलाई जाती हैं, तो उन लोगों को भी ये मालूम चल जाएगा। तो ध्यान दीजिए, जब भी आपको घूमने का मन करे तो ट्रेन के द्वारा भी घूमिए। आप कार के द्वारा तो बहुत घूमते होंगे, बाइक्स के द्वारा, तो ट्रेन से भी घूम सकते हैं। तो जगह जगह पे घूमने के लिए ट्रेन चलाई गई हैं, ये बहुत ही लग्जीरियस ट्रेन होते हैं। तो अगर आपको कभी एक्सपीरियंस लेना हो तो घूम सकते हैं आप लोग। क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किए जल्दी से जल्दी और नंबर्स को जोड़ते चलिए और हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। अगला क्वेश्चन है, Golden Chariot is run by which state rail tourism? इसका आंसर है कर्नाटक। तो कर्नाटक द्वारा गोल्डन चैरियट चलाई जाती है, ये भी लग्जरियस ट्रेन है। ये भारत भ्रमण के लिए ही इस ट्रेन को चलाया गया था। तो जो भी मतलब घूमना चाहते हो जगह जगह पे वहाँ पे जाके रुकती है ट्रेन और आप लोगों को घूमने का मौका देती है। वहाँ पे घूमिए, देखिए क्या हमारा भारत का नज़ारा है, कितना सुंदर हमारा भारत है। तो जो भी ट्रेन चलाई जा रही हैं तो भारत भ्रमण के लिए चलाई जा रही हैं। अगला क्वेश्चन है, Palace on Wheel is run by which state rail tourism? इसका आंसर है राजस्थान। तो नंबर्स को आप लोग जरूर जोड़िएगा और नंबर्स को जोड़ते चलिए। और जो बच्चे लेक्चर्स नहीं अटेम्प्ट किए हैं रविंद्र सर का, लेक्चर्स को जरूर फॉलो कीजिए ताकि क्वेश्चंस आप लोग जल्दी जल्दी अटेम्प्ट कर पाएँ, आपकी एफिशिएंसी बढ़ सके। ये बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में आपको हर एक क्वेश्चन के लिए दो सेकंड का ही टाइम मिलेगा। तो जितना आप लेक्चर्स को फॉलो कीजिएगा, जितने कॉन्सेप्ट आप लोग रिमेंबर कीजिएगा, उतना जल्दी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाइएगा। देखते ही क्वेश्चन को टिक लगाना होगा। अगला क्वेश्चन है, where is the rail wheel plant located? इसका आंसर है बेला। बेला बिहार में है, तो इस बात को आप लोग ध्यान दीजिएगा। और जो बच्चे क्वेश्चन को नहीं अटेम्प्ट कर पा रहे हैं वो रविंद्र सर के लेक्चर्स को जरूर फॉलो कीजिए। history of indian railway की सारी कॉन्सेप्ट आपकी क्लियर हो जाएगी। और हमें नंबर जोड़ के जरूर बताइएगा कमेंट में, ताकि हम ये जान सके कि और कितने अच्छे क्वेश्चंस को हमें लाना है। अगला क्वेश्चन है, where is rail coach factory located? इसका आंसर है कपूरथला। तो कपूरथला कहाँ पे है? पंजाब में है, जहाँ पे रेल कोच फैक्ट्री हमारी है। तो ये पॉइंट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये फैक्ट जो है, और क्वेश्चंस को जल्दी जल्दी अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए। अगला क्वेश्चन है, where is rail wheel factory located? तो पीछे आपको पूछा गया रेल व्हील प्लांट कहाँ है, यहाँ रेल व्हील फैक्ट्री पूछा गया है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। इसका आंसर है बैंगलोर। अगला क्वेश्चन है, who built India's first railway?
इसका आंसर है आर्थर कॉटन। चलिए बच्चों, सारे क्वेश्चंस आप लोग अटेम्प्ट कर लिए होंगे। जो बच्चे रविंद्र सर के लेक्चर्स को फॉलो कर रहे हैं उन्होंने ये बहुत ही आसानी से कर लिया होगा, पर जो बच्चे नहीं फॉलो कर रहे हैं वो ज़रूर रविंद्र सर के लेक्चर को फॉलो कीजिए ताकि आपका क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की इफिशियंसी और एक्यूरेसी बढ़ जाए। और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि किसने कितना नंबर स्कोर किया है, ताकि हम ये जान सकें कि कितने और क्वेश्चंस को लेके आना है, कितने अच्छे से अच्छे क्वेश्चन, मोस्ट सेलेक्टिव क्वेश्चंस को हम लेके आए आप लोगों के लिए। Thank you for watching my video. मिलते हैं सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।